राष्ट्रीय लोकदल एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में अपना राजनीतिक वजूद खड़ा करना चाहता है और इसी क्रम में लगातार उनके जो अध्यक्ष हैं जयंत चौधरी एक नए सिरे से अपनी पार्टी को खड़ा कर रहे हैं। किसान आंदोलन ने उनकी पार्टी को नई ऊर्जा दी है और ऐसे में पश्चिम के साथ साथ ब्रज पर भी आरएलडी का लगातार फोकस बना हुआ है और आगामी अक्टूबर महीने में उनका दो बार आगरा आगमन हो रहा है। क्या पूरा कार्यक्रम रहने वाला है, क्या रणनीति रहने वाली है विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र, बात करने के लिए हमारे साथ हैं पवन आगरी, पवन अग्रवाल, उनसे बात करते हैं। राष्ट्रीय लोकदल के वो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। पवन जी, बड़ी जिम्मेदारी आपको मिली है। लगातार आरएलडी कहते हैं कि क्षेत्रीय दल है, एक जाति विशेष का दल है, इस छवि को आप तोड़ना चाह रहे हैं और लगातार आप देख रहे हैं कि किसान आंदोलन के बाद आपने भाईचारा जो तो कहा, कहा जाए जो कमेटियां भी गठित की हैं, क्या लग रहा है कुछ लाभ मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा उसका?
जी, पूरी तरह से लाभ मिल रहा है। और दूसरी बात है क्योंकि जयंत चौधरी जी ने जिस तरह से सर्व समाज के लोगों को पार्टी में निरंतर शामिल किया है, मैं भी वैश्य परिवार से आता हूं, मुझे राष्ट्रीय प्रवक्ता की जिम्मेदारी उन्होंने दी है और निश्चित रूप से जो आप कह रहे हैं कि ब्रज क्षेत्र पर भी उन्होंने अपना पूरा फोकस रखा है। मैं बहुत सारी उनकी चुनावी जो जो भाईचारा सम्मेलन जो है जो आयोजित किए गए हैं उसके अंदर मैंने पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गया हूं और जिस तरह से जन समर्थन उनको मिल रहा है वो निश्चित रूप से सत्ता में आ रहे हैं और पूरे गठबंधन के अंदर उनकी बहुत प्रभावी भूमिका होने वाली है।
लगा सवाल बहुत बिल्कुल जनता ये जानना चाह रही है कि akhilesh yadav कह चुके हैं कि कई सारे ऐसे दल हैं उनको जोड़कर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उन दलों में आरएलडी सबसे बड़ा दल जो मेरी नज़र में आ रहा है पश्चिम उत्तर प्रदेश में अभी भले ही एक सीट पर है, लेकिन एक दौर में एक काफ़ी सीटें रही हैं, एक दर्जन तक सीटें आप लोगों ने पाई हैं।
जी।
तो क्या लग रहा है कि करो या मरो की स्थिति है आपके लिए, राजनीतिक वजूद की लड़ाई ये होने जा रहा है और बदलते परिवेश में आपको क्या लग रहा है कुछ बेहतर कर पाएंगे 2022 में?
जी बिल्कुल कर पाएंगे। और मैं आपको बताता हूं कि जिस तरह से जयंत चौधरी जी ने सीटों को लेकर बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं दिखाई है। आपने देखा भी होगा कि हमारे जो समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं akhilesh yadav जी, उन्होंने कहा भी है कि हम शीघ्र घोषणा करने जा रहे हैं, लेकिन अभी उसमें हम थोड़ा सा समय इसलिए ले रहे हैं क्योंकि मेरी अभी परसों के दिन जब माननीय जयंत चौधरी जी से दिल्ली में मुलाकात हुई है तो उनके माध्यम से मुझे जो बताया गया है उसमें अभी वो बहुत सारी सीटों का आकलन कर रहे हैं और उसमें हम बहुत सारी सीटों पर अपना दावा कर रहे हैं। इतना तय है कि हमारा गठबंधन चाहे किसी से हो लेकिन वो भाजपा से नहीं होगा और जो भी किसानों, मजदूरों, शोषितों के जो खिलाफ जो ये पार्टी काम कर रही है जो भाजपा, उसके खिलाफ ही जो दल हमारे साथ, हमारी राजनीतिक विचारधारा के साथ खड़े होंगे उन्हीं के साथ हमारा गठबंधन होगा।
तो क्या माना जाए कि अभी भी सस्पेंस बरकरार है या कुछ समाजवादी पार्टी की तरफ से तो कहा जा रहा है कि हम मिलकर चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, ऐसा होता है जब कोई गठबंधन होता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें तय करनी होती हैं और निश्चित रूप से समाजवादी पार्टी की ओर से हमारे पास पूरा ऑफर है, लेकिन अन्य पार्टियां भी हमसे लगातार संपर्क में हैं।
आ, लेकिन हमारा जो अंतिम निर्णय है वो हमारे चौधरी चौधरी जयंत जी।
राष्ट्रीय अध्यक्ष लेंगे। सवाल ये है कि अभी आप अक्टूबर में आप लगातार, अभी कुछ दिन पहले कौशल कुमार रावत जो एक शहीद हुए हैं पुलवामा अटैक में, उनके घर पे चौधरी साहब आए थे।
बिल्कुल।
अब दो कार्यक्रम आपके फिक्स हुए हैं, क्या कार्यक्रम है अक्टूबर में वो बताइए।
जी। देखिए नौ अक्टूबर के अंदर यहाँ पर जो काशीराम जी के निर्वाण दिवस पर एक हमारी जो न्याय यात्रा चल रही है, जिसको कि हमारे एस सी एस टी प्रकोष्ठ के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं प्रशांत कन्नौजिया जी, उसका न्याय यात्रा का समापन यहाँ पर होना है और उस उसी के अंदर हमारे माननीय जयंत चौधरी जी अकोला के अंदर बहुत बड़ी हमारी उस रैली को संबोधित करने जा रहे हैं। इसके अलावा जो हमारी जो चुनावी रैलियां जो हमारी सात अक्टूबर से जो नूरपुर है, जो चौधरी चरण सिंह जी की जन्मस्थली है, वहां से उसकी शुरुआत कर रहे हैं अपनी चुनावी जो सत्रह चुनावी रैलियां हैं जो पहले चरण के अंदर, और 28 अक्टूबर को जो बागपत के बड़ौत में उसका समापन होगा। इसके अलावा 18 अक्टूबर को हमारे यहाँ जो किरावली क्षेत्र के अंदर फतेहपुर सीकरी जो विधानसभा है उसके अंदर उनकी चुनावी रैली।
यानी दो कार्यक्रम अक्टूबर में आगरा में रहने वाले हैं, एक 9 अक्टूबर को और 18 अक्टूबर को।
बिल्कुल जी।
तो क्या लग रहा है कि इस तरह से बदलते परिवेश में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बीजेपी की राह आसान नहीं है, किसानों के एक धड़े में नाराजगी है, हालांकि बीजेपी तो अपने मैनेजमेंट में लगी हुई है। आपको क्या लग रहा है कि किसान आंदोलन ने RLD को कितनी ऊर्जा दी है?
देखिए, पूरी ऊर्जा दी है और जिन लोगों ने ये कहा, चूंकि महापंचायत जब किसानों की महापंचायत हुई मुजफ्फरनगर के अंदर, तो कहा गया चूंकि वो गैर राजनीतिक महापंचायत थी इसलिए उसमें किसी राजनीतिक दल के प्रतिनिधि को उस मंच पर स्थान नहीं दिया गया, जो उनका एक फैसला था। लेकिन उसके बाद स्वयं जो रस्म पगड़ी का कार्यक्रम था स्वर, स्वर्गीय चौधरी अजीत सिंह जी के, उसमें खुद भारतीय किसान यूनियन के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चौधरी नरेश टिकैत जी ने आकर जो उन्हें पगड़ी बांधी, उसके बाद इन चर्चाओं पर विराम लग जाना चाहिए कि सिर्फ राष्ट्रीय लोकदल किसानों के साथ है, किसान पता नहीं साथ है या नहीं है, किसान पूरी तरह से साथ है।
यानी आपका कहना है कि RLD का को पूरी तरह से किसान आंदोलन का समर्थन है, किसान संगठनों का समर्थन है,
बिल्कुल समर्थन है। और किसान सिर्फ एक एक कोई जाट जाति का प्रतिनिधित्व नहीं करते। आप देख रहे हैं उसमें हमारे मुस्लिम भाई हैं, दलित भाई हैं, हमारे सिख भाई हमारे पंजाब से आके उसमें लगे हुए हैं। तो निश्चित रूप से पूरे सर्व समाज के जो हमारे किसान भाई हैं, मजदूर हैं और जो आम आदमी हैं जो कि बहुत ज़्यादा इस समय व्यथित है, चाहे वो पेट्रोल हो, गैस हो, डीजल हो, उनकी कीमतों से बहुत महंगाई से व्यथित है।
महंगाई से है। आखिरी सवाल, आखिरी सवाल आपसे ये है, क्या ब्रज में, पश्चिम में RLD को अगर गठबंधन समाजवादी पार्टी से अगर अंतिम दौर में है तो टिकट बंटवारा क्या रहेगा? आप ब्रज का क्या है सीन, ब्रज में किस तरह से आपका कोई बात बनी है आपकी?
नहीं, बहुत सारी चीज़ों पर चर्चा चल रही है और जहाँ जहाँ हमारा प्रभाव है वहाँ निश्चित रूप से जो हमारी जो पार्टी जिसके साथ हमारा गठबंधन होगा वो हमारे लिए सीटें छोड़ेंगी। Agra का अभी तक जो फतेहपुर सीकरी, Agra ग्रामीण और खेरागढ़ विधानसभा पर हमारा बहुत मजबूती से दावा है और हम एतमादपुर पर भी अपनी दावेदारी कर रहे हैं। तो इस तरह से हमारे ब्रज में हमारी बहुत सारी सीटें जो हमारी मथुरा से लेकर और माट और गोवर्धन तक जो हैं, जिस पर हमारा हमेशा परचम लहरा है।
यानी 2022 में पहले से एक सीट पर आप सिमट गए, क्या लग रहा है उससे बेहतर प्रदर्शन कर पाएँगे?
देखिए, उस समय की स्थितियों का आकलन मत कीजिए। उस समय एक झूठ की राजनीति के तहत लोगों को गुमराह किया गया और उसके तहत कोई पार्टी यदि सत्ता में आ गई, लेकिन इस समय जो उबाल है, जो किसानों में उबाल है, जो मजदूरों में उबाल है, जो साढ़े पाँच सौ किसानों की जो शहादत हुई है, उसके बाद जो उनके अंदर गुस्सा है, वो अब वोट में तब्दील होने जा रहा है, जो राष्ट्रीय
वोट में तब्दील होने जा रहा है। तो ये पवन आगरी हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं आरएलडी के, उनका कहना है कि झूठ की राजनीति पर लोगों को गुमराह करके भारतीय जनता पार्टी सत्ता की सीढ़ियों तक पहुंची है, लेकिन इस बार माहौल पूरी तरह से बदला हुआ है और इस बार आरएलडी बेहतर प्रदर्शन करेगी। आगामी जो अक्टूबर माह में आर RLD के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी के आगरा में दो कार्यक्रम हैं, तो कुल मिला के कहा जाए आरएलडी का जो फोकस है पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ ब्रज पर भी काफ़ी ज़्यादा है और आगरा में भी आरएलडी तीन से चार सीटों पर दावा कर रही है। जिस भी पार्टी से उसका गठबंधन होगा, चर्चाएं समाजवादी पार्टी से गठबंधन की चल रही हैं, लेकिन जिस भी पार्टी से गठबंधन होगा आरएलडी यहाँ तीन से चार सीटों पर अपना दावा पेश करेगी। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।